Hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अब अपन आ गए अपनी नेक्स्ट Video पे, जो कि most important regulation of gene expression, ठीक है। तो अपन ने ट्रांसलेशन पूरा देख लिया, इनिबिटर्स देख लिए, ट्रांसलेशन के बाद पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस देख लिए, ठीक है। अब अपन देखेंगे जीन एक्सप्रेशन का रेगुलेशन कैसे होता है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले ये Video में जो है अपन lac operon डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें अपन एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म डिस्कस करेंगे, इंडक्शन एंड रिप्रेशन मैकेनिज्म, ठीक है। जो lac operon पढ़ेंगे उस पर आपका अलग से शॉर्ट नोट भी आता है, ठीक है। तो ये मैकेनिज्म उस पर ही बेस्ड है, ठीक है। तो ये अपन पढ़ेंगे इंडक्शन एंड रिप्रेशन मैकेनिज्म। सबसे पहले जीन एक्सप्रेशन क्या होता है, जीन एक्सप्रेशन का क्या मतलब है। जीन एक्सप्रेशन की अगर मैं डिफाइन करूँ तो synthesis of proteins under the influence of genes, ठीक है। अभी तक अपन ने देखा था कि प्रोटीन्स कैसे सिंथेसिस हो रहे हैं, तो वो synthesis of proteins under the influence of genes, इसी को अपन कहते हैं जीन एक्सप्रेशन, ठीक है, कि ये कैसे रेगुलेट हो रहा है, ठीक है। तो जितने भी जीन्स होते हैं अपने, जो भी ऑल जीन्स हैं, ठीक है, तो अलग अलग टाइप के होते हैं। एक तो कुछ ऐसे टाइप के होते हैं जो कि है ना हर टाइम एक्सप्रेस नहीं रहते, not expressed all the times, ठीक है, कि उनकी ज़रूरत पड़ती है जब भी एक्सप्रेस होते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ कि इंसुलिन का जीन है, ठीक है, इंसुलिन का जीन है तो वो किस में एक्टिव है, वो इंसुलिन का जीन एक्सप्रेस्ड ऑलवेज, हमेशा किस में रहेगा, इन किस में रहता है बताओ, इंसुलिन का जीन किस में रहता है हमेशा, beta cells of pancreatic islets of Langerhans होते हैं उसके अंदर, ठीक है। बट ये it is, but it is ये क्या होता है, इन स्टेट ऑफ रिप्रेशन, मतलब ये इनएक्टिव रहता है in all other cells, in all other cells of the body. तो समझ आया, मतलब इंसुलिन का जीन है वो हमेशा बीटा सेल्स में तो एक्टिव रहेगा, बट जो दूसरे टिश्यूज़ है और सेल्स हैं उनमें ये स्टेट ऑफ रिप्रेशन में रहता है, मतलब इनएक्टिव रहता है, ठीक है। तो ये एक तो ये टाइप के जीन हो गए, ठीक है, एक ये टाइप के हो गए। एक ये होते हैं, कुछ होते हैं कि जो जीन्स होते हैं वो क्या करते हैं कि ऑलमोस्ट ऑलवेज जो है एक्सप्रेस्ड रहते हैं, ऑलमोस्ट ऑलवेज एक्सप्रेस्ड, हर सेल के अंदर वो एक्टिव होते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ जीन्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस, मतलब एंजाइम्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस जो बने हैं, जीन्स क्यों लिख रहा हूँ मैं, क्योंकि एंजाइम्स क्या है, प्रोटीन्स है, और प्रोटीन्स किसके अंडर इन्फ्लुएंस ऑफ जीन्स ही है, ठीक है। तो मैं बात करूँ कि एंजाइम्स या फिर जीन्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस वो हर एक्टिव रहते हैं हर सेल के अंदर, क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस हर सेल में हो रही है, ठीक है, वो एक एक्टिव प्रोसेस है, ठीक है। तो सम जीन्स जो होते हैं वो मतलब एक्सप्रेस्ड रहते हैं ऑलमोस्ट ऑलवेज, ठीक है। जैसे कि एंजाइम्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस जो है वो हर सेल सिंथेसाइज करता है, तो इनको अपन कहते हैं कॉन्स्टिट्यूटिव, कॉन्स्टिट्यूटिव या फिर हाउस कीपिंग जीन्स, ठीक है, हाउस कीपिंग जीन्स मतलब ये हर टाइम एक्टिव रहते हैं, इनको कहते हैं हाउस कीपिंग। हाउस कीपिंग मतलब आप अपनी मम्मी से रिलेट कर सकते हो, ठीक है, वो हाउस कीपिंग है, ठीक है, तो वो हर टाइम एक्टिव रहती है। और ये, ये जो ऊपर जीन पड़े थे जो हर टाइम एक्टिव नहीं रहते हैं, बट जो जो है कि उनका काम आने पे ये एक्टिव होते हैं, ठीक है। तो ये जो होते हैं इनको अपन बोलते हैं इंड्यूसिबल जीन्स, ठीक है। ये इंड्यूस होते हैं काम आने के ऊपर, इनको इंड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इंड्यूसिबल जीन्स, इसको आप अपने पापा से रिलेट कर सकते हो, ठीक है, कि हर टाइम ठीक है पर बट कुछ अगर मेजर डिसीजन या घर का कुछ भी मेन इंपॉर्टेंट काम है तो वो इंड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये इंड्यूसिबल है और ये हाउस कीपिंग जीन्स है, ठीक है, पापा और मम्मी होगा। हाँ, तो ये तो अपन ने ऐसी बात करी। अब इंडक्शन की अगर मैं बात करूँ, अभी तक मैं बेसिक बता रहा हूँ, ठीक है, बाकी मेन जो अपन पढ़ेंगे वो lac operon पढ़ेंगे, वो अभी स्टार्ट नहीं किया। तो इंडक्शन का मतलब है it is phenomena of increased synthesis of protein और enzyme in response to certain signals, ठीक है। मतलब सिंथेसिस बढ़ जाएगी प्रोटीन की in response to certain signals, ठीक है। मतलब ये क्या करेंगे, टर्निंग ऑन, स्विच ऑन करेंगे जीन्स को, ठीक है, turning on the switch of gene. और इसी के अपोजिट में होता है रिप्रेशन। रिप्रेशन का मतलब है turning off the switch of gene, ठीक है, कि ये रिप्रेस कर देंगे इनएक्टिव डिक्रीज सिंथेसिस, ठीक है। तो इंडक्शन और रिप्रेशन। तो अब अपन देखते हैं अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट ओपेरॉन कंसेप्ट, ठीक है। अपन को पढ़ना है इसमें lac operon मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस वीडियो में। तो ओपेरॉन के कंसेप्ट की अगर मैं बात करूं तो ये ओपेरॉन का कंसेप्ट सबसे पहले स्टडी किया था जैकब एंड मोनोड ने, ठीक है। अगर MCQ आ जाए तो ये आपके नीट में भी पूछा जाता था, ठीक है। जैकब एंड मोनोड ने किसमें, ई कोलाई में स्टडी किया था, किसके ऊपर, लैक्टोज मेटाबॉलिज्म के ऊपर। वही अपन पढ़ेंगे अभी lac operon, ठीक है, लैक्टोज मेटाबॉलिज्म, ठीक है। तो ये जैकब एंड मोनोड ने स्टडी किया था, ठीक है। और इसने क्या बताया था, इसका अगर फाइनल रिजल्ट मैं आपको अगर अभी बता दूं, ओपेरॉन पढ़ने से पहले ही आपको याद करा दूं चीज़ें, तो ऐसा है कि जो सेल्स थे बैक्टीरिया के, अगर वो ग्लूकोज मीडियम में ग्रो करेंगे, अगर उनके पास ग्लूकोज है, सफिशिएंट क्वांटिटी में ग्लूकोज है, ग्लूकोज मीडियम में अगर वो ग्रो करेंगे तो they do not contain beta galactosidase, do not contain beta galactosidase. अभी मैं बताऊंगा ये क्या करता है बीटा गैलेक्टोसाइडेस, ठीक है, lac operon का कंसेप्ट। तो मैं बस इतना अभी चाहता हूँ कि आप ये याद कर लो कि उनके अंदर लैक्टेज एंजाइम नहीं होता, मतलब लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म उनमें नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि उनके पास ग्लूकोज है, ठीक है। बात इतनी सी है कि यूँ समझ लो कि ग्लूकोज जो है वो प्रेफर्ड होता है, ठीक है। बैक्टीरिया चाहता है कि हाँ भाई ग्लूकोज है जब तो वो lac operon को बंद रखेगा, लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म होगा ही नहीं, लैक्टोज है ही नहीं तो लैक्टोज का कैसे मेटाबॉलिज्म होगा, ठीक है। तो ग्लूकोज है ये आपका घर का खाना है, ठीक है, कि आप घर पे बढ़िया से अपनी इच्छा से कि हाँ मैं ये नहीं खाऊंगा ये खाऊंगा, ठीक है। और लैक्टोज जो है वो है आपका हॉस्टल का खाना, ठीक है, कि आपको मजबूरी है कि ये ही खाना पड़ेगा, ग्लूकोज तो नहीं है, अब आप घर से दूर आ गए हो पढ़ाई करने के लिए, MBBS करने के लिए, ठीक है, तो लैक्टोज तो आपको नहीं, अब ग्लूकोज तो नहीं है तो लैक्टोज खाना ही पड़ेगा, मतलब एक तरह से ये एक एग्जांपल ऐसे याद करना, ठीक है। तो अगर सेल्स अभी छुट्टी मनाने घर गया हुआ है और उसके पास ग्लूकोज है तो उसके पास जो भी एंजाइम्स थे वो रिप्रेस हो जाएंगे और वो लैक्टोज मेटाबॉलिज्म उसमें शट ऑफ हो जाएगा, मतलब ये ओपेरॉन शट ऑफ हो जाएगा, ठीक है, मतलब ये ओपेरॉन नहीं काम करेगा ग्लूकोज मीडियम के अंदर। But when cells ट्रांसफ़र हो गए from transfer to medium containing lactose. अब ये वापस से हॉस्टल में आ गए, ठीक है। तो अब इनमें क्या होगा कि एंजाइम लेवल जो होगा, एंजाइम लेवल वो बहुत ज़्यादा थाउजेंड फोल्ड इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उनको लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म करना है और ओपेरॉन शट ऑन हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि लैक्टोज का जो मेटाबॉलिज्म है, लैक्टोज का जो मेटाबॉलिज्म है, इट इज़, लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म कैसे रेगुलेट हो रहा है, बाय इंडक्शन, ठीक है, और डी रिप्रेशन। ये अभी लैक्टोज, अभी मैं अपन lac operon पढ़ेंगे जब ये चीज़ वापस से डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो अब अपन स्टार्ट कर लेते हैं अपना lac operon, ठीक है। हम्म, lac operon, ठीक है। अब अपन स्टार्ट कर रहे हैं lac operon. हम्म, तो ओपेरॉन क्या होता है, सबसे पहले अगर अपन बात करें तो व्हाट इज़ ओपेरॉन। ओपेरॉन का मतलब है it is a unit of gene expression, ठीक है, यूनिट Of Gene Expression, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या होते हैं, स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं, फंक्शनल जीन्स होते हैं, कुछ कंट्रोल एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। उनके अलावा रेगुलेटरी या फिर इनिबिटरी जीन्स होते हैं, ठीक है। notes आपको पूरे मिल जाएंगे, यहाँ से notes नहीं बनाने हैं, ठीक है, बना भी नहीं पाओगे, अच्छे से समझ लो यहाँ पे, ठीक है। और प्रमोटर रीजन होता है और ऑपरेटर रीजन होता है, ठीक है। अभी एक डायग्राम बनाऊंगा उससे समझ आ जाएगा, ठीक है। तो अगर अभी मैं बात करूँ, ठीक है, एक डायग्राम ही बनाता हूँ पहले, फिर आपको थ्योरी सम, डायग्राम से ही थ्योरी समझाता हूँ, ठीक है। तो ये आपका एक ओपेरॉन है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, एक तो होता है प्रमोटर रीजन, एक होता है आपका ऑपरेटर रीजन, और ये होते हैं फंक्शनल जीन्स या स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं। तो बैक्टीरिया के अंदर ये अपन पढ़ रहे हैं लैक्टोज मेटाबॉलिज्म, इनमें तीन स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं, जेड, वाई एंड ए, ठीक है। तो ये हो गए आपके स्ट्रक्चरल जीन्स। तो ये एक ओपेरॉन का बेसिक मॉडल है, ठीक है। अब अगर अपन बात करें तो सबसे पहले बैक्टीरियल सेल्स में ये तीन स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं, ये किस किस को कोड करते हैं वो इंपॉर्टेंट है, जेड, वाई और ए किस किस को कोड करते हैं, ठीक है। तो बैक्टीरिया में आपको मैंने पहले भी बताया था कि सिस्ट्रॉन जो यूनिट होती है जीन एक्सप्रेशन की, और अपने bacteria P for prokaryotic, P for polycistronic, तो मतलब पॉलीसिस्ट्रॉनिक दिख रहे हैं अपने तीन प्रोटीन्स है, तीन स्ट्रक्चरल जीन्स है, ठीक है। ये तीन अलग अलग एंजाइम्स को कोड करेंगे। ये जेड जो कोड करता है वो करता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज को, ठीक है। और ये क्या करता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, ये लैक्टेज एंजाइम है, ठीक है। तो लैक्टोज को किस में तोड़ देगा, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज के अंदर, ठीक है। तो ये जेड का समझ आ गया। फिर वाई जो है ये है परमिएस, परमिएज, मतलब ये परमिएबिलिटी बढ़ाता है, ठीक है। ये क्या करेगा, it transport lactose and glucose into the cell, lactose and galactose, lactose and galactose को सेल के अंदर ये ट्रांसपोर्ट करेगा, ठीक है। परमिबिलिटी बढ़ जाएगी मेम्ब्रेन की और ये ट्रांसपोर्ट को फैसिलिटेट करेगा। और ये जो ए है ये कौन से एंजाइम को कोड करता है, तो it codes for thiogalactoside, thiogalactoside trans acetylase, ठीक है। तो सबसे पहले तो वाइवा में और फिल इन द ब्लैंक्स और यही पूछ लेंगे कि ये जेड वाई ए किस किस को कोड करते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। और अब इन जीन्स का ही अपन क्या कराएंगे, ट्रांसक्रिप्शन। इन जीन्स का ये क्या है, ये डीएनए के ऊपर प्रेजेंट है, एक सीक्वेंस है, ठीक है, जीन्स है, और ये जीन्स का अब अपन करेंगे ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। और ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है कॉमन प्रमोटर साइट से, जो अपन पढ़ चुके हैं, ठीक है। प्रमोटर साइट से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है और ये तीनों जीन्स मिला के ट्रांसक्राइब करेंगे और एक सिंगल एमआरएनए बनाएंगे और फिर ये प्रोटीन्स बनाएंगे, ठीक है। और लैक्टोज का मेटाबॉलिज्म ऐसे होगा, ठीक है। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर पता चल गया। अब नॉर्मली अपन अब अगर बात करें तो नॉर्मली ट्रांसक्रिप्शन जो होता है वो रिप्रेस्ड होता है, ट्रांसक्रिप्शन नॉर्मली रिप्रेस्ड कंडीशन में रहता है। रिप्रेस्ड मतलब बंद रहता है, मतलब ये ओपेरॉन जो है ये स्विच ऑफ रहता है। क्यों रहता है ये स्विच ऑफ नॉर्मली? क्योंकि बैक्टीरिया के कब रहेगा, ये क्या कंडीशन है, जब ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, मतलब ये बैक्टीरिया घर आए हुए हैं, ठीक है, और लैक्टोज एब्सेंट है, तो घर का खाना है, लैक्टोज है ही नहीं, तो क्यों इसको मेटाबॉलिज्म करना, तो ये शट ऑफ रहेगा, ठीक है। तो अब ये कैसे शट ऑफ रहता है, ये एक बड़ा सवाल आता है आपके अंदर, ठीक है। तो ये क्लियर करते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन जो हो रहा है, ये ट्रांसक्रिप्शन ऑफ स्ट्रक्चरल जीन्स जो हो रहा है, ये भी होता है under the control of another regulator. एक रेगुलेटर होता है, अनादर रेगुलेटर, जिसको अपन बोलते हैं आई जीन, इनिबिटरी जीन, ठीक है, इनिबिटरी जीन होता है। और ये रेगुलेटरी जीन यहाँ पे ही होता है, ये मैंने बताया था ना, ये ओपेरॉन के अंदर और और होते हैं, रेगुलेटरी या इनिबिटरी जीन्स भी होते हैं, प्रमोटर होता है, ऑपरेटर होता है और स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं, ठीक है। तो ये रेगुलेटरी जीन क्या करता है, ये आई प्रोटीन को सिंथेसिस करता है, इनिबिटरी जीन को, और यहाँ से एक रिप्रेसर प्रोटीन बनता है, ठीक है। अभी मैं अलग से पूरा डायग्राम बना रहा हूँ, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर समझ लो। और ये रिप्रेसर प्रोटीन फिर जाके यहाँ ऑपरेटर के साथ उसकी बहुत हाई एफिनिटी होती है, तो उस पर बाइंड कर जाता है, ठीक है। अगर उस पर बाइंड कर गया तो अब ये जो आरएनए पॉलीमरेज है, ये मान लो आपका ये आरएनए पॉलीमरेज है, ये प्रमोटर पे बाइंड करके ट्रांसक्रिप्शन ऐसे इस डायरेक्शन में होगा, ये यहाँ से जाएगा स्ट्रक्चरल जीन को ट्रांसक्राइब करके एक एमआरएनए बनाएगा, ठीक है। बट अगर मान लो कि ये रेगुलेटर जीन ने इनिबिटरी प्रोटीन सिंथेसिस किया और रिप्रेसर प्रोटीन अगर बन गया और ये यहाँ आके बाइंड हो गया, तो ये रास्ता तो इसका रुक गया, तो ये यहाँ से आगे बढ़ ही नहीं पाएगा, तो ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, ठीक है। और ऐसा कब होगा, जब ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, मतलब बैक्टीरिया घर आया हुआ है, लैक्टोज नहीं है, तो किसका मेटाबॉलिज्म करोगे, तो ये स्विच ऑफ रहता है मोस्टली, ठीक है। तो अब अपन देखेंगे डायग्राम से, ठीक है। और यहीं ये तो आपको मैंने समझा दिया, अभी मैं बना के भी बताऊंगा। और यहीं मान लो कि अगर लैक्टोज है प्रेजेंट है, ये हॉस्टल में आ गया, ठीक है, लैक्टोज बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है और ग्लूकोज एब्सेंट है, अगर लैक्टोज बहुत ज़्यादा प्रेजेंट है तो ये क्या करेगा कि रिप्रेसर से बाइंड कर जाएगा, रिप्रेसर और लैक्टोज, लैक्टोज इसमें इंड्यूसर की तरह एक्ट करेगा। ये लैक्टोज रिप्रेसर से बाइंड करके एक इनएक्टिव कॉम्प्लेक्स बना लेगा। अभी मैं बना रहा हूँ ये डायग्राम, पर एक आइडिया दे रहा हूँ। और ये इनएक्टिव कॉम्प्लेक्स जो है, ये लैक्टोज जो है वो ये इससे बाइंड कर जाएगा, ठीक है, इससे बाइंड कर गया और ये रास्ता साफ हो जाएगा और ये स्ट्रक्चरल जीन ट्रांसक्राइब हो जाएंगे और ये मेटाबॉलिज्म हो जाएगा लैक्टोज का, ठीक है। ये दोनों ये अभी तक सिर्फ समझाने के लिए, अब अपन बनाएंगे, ठीक है। तो अब मैं बनाता हूँ, क्या बताया मैंने वो का वो वापस से बनाता हूँ, ठीक है। तो एक तो ये कंडीशन है, ठीक है, दो, एक तो ओपेरॉन बना लेते हैं अपन, promoter region, operator region, Z Y A, और यहाँ पे भी बना लेते हैं promoter region, operator region, Z Y A, ठीक है। ये है। अब दो कंडीशन है, एक के अंदर तो मान लो ग्लूकोज प्रेजेंट है और लैक्टोज एब्सेंट है, ठीक है। तो ग्लूकोज प्रेजेंट है तो क्या होगा, घर पे है तो ओपेरॉन क्या रहेगा, शट ऑफ रहेगा, कि इसका काम ही नहीं है, लैक्टोज है ही नहीं तो किसको मेटाबोलाइज करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, इसके बाद क्या होगा कि ये रिप्रेसर जो है, repressor bind to operator site, क्योंकि रिसेप्टर और ऑपरेटर की हाई एफिनिटी होती है, तो यहाँ पे ये promoter operator Z Y A, अब इधर जो बाइंड कर जाएगा ये आपका रिप्रेसर बाइंड कर जाएगा, ठीक है, ऑपरेटर पे ऊपर, ठीक है। तो जो आरएनए पॉलीमरेज जो था यहाँ पे वो इट कैनॉट मूव, ये मूव ही नहीं कर सकता इस डायरेक्शन में, ठीक है, हिंड्रेंस आ गया, ठीक है, हिंड्रेंस आ गया तो structural genes are not transcribed, एक तो ये कंडीशन हो गई, ठीक है। दूसरी कंडीशन कि हाँ भाई ग्लूकोज नहीं है, वो हॉस्टल आ गया है और लैक्टोज बहुत सारा प्रेजेंट है, तो उसका ही मेटाबॉलिज्म और उससे ही एनर्जी गेन करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब क्या होगा कि ये लैक्टोज बहुत सारा है, तो मान लो ये लैक्टोज है, ठीक है, तो लैक्टोज क्या करेगा, एज ए इंड्यूसर एक्ट करता है, और ये लैक्टोज क्या करता है, ये लैक्टोज जो है ये इससे जाके बाइंड कर जाएगा, ये जो आपका रिप्रेसर था इससे ये जाके लैक्टोज ऐसे बाइंड कर गया, ठीक है, और ये कॉम्प्लेक्स बन जाता है इनएक्टिव, ठीक है। इंड्यूसर और रिप्रेसर नाउ कैनॉट बाइंड, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऑपरेटर साइट खाली है, ठीक है, तो अब ये आरएनए पॉलीमरेज जो है, यहाँ पे जो आरएनए पॉलीमरेज था ये मूव करेगा आगे, ये P operator Z Y A, और ये आरएनए पॉलीमरेज मूव करेगा और स्ट्रक्चरल जीन्स आर ट्रांसक्राइब, ठीक है, एमआरएनए बन जाएगा और फाइनली प्रोटीन्स बन जाएंगे, ठीक है। तो यही है, क्या हुआ था समझ आया, ठीक है, दो कंडीशन है। अब एक तीसरी कंडीशन अगर आप पूछो कि ग्लूकोज भी प्रेजेंट है भैया और लैक्टोज भी प्रेजेंट है, अगर वाइवा में ऐसा पूछ ले तो क्या होगा, ग्लूकोज भी प्रेजेंट है और लैक्टोज भी प्रेजेंट है, तो ग्लूकोज तो है ना, तो भी ये शट ऑफ रहता है, ठीक है, कि भाई हाँ मेरे को जितनी ज़रूरत है ग्लूकोज की उतना है, तो ये लैक्टोज है तो भी मैं इसको lac operon को शट ऑफ रखता हूँ, ठीक है।
बाय रिप्रेशन मैकेनिज्म, ठीक है। तो ये भी अगर एक कंडीशन पूछ ले कि अगर ग्लूकोज लैक्टोज दोनों हैं तो भी ग्लूकोज है तो अपना काम चल जाएगा, अपन लैक्टोज को नहीं यूटिलाइज करेंगे और ये सब शट, शट ऑफ रखेंगे, ठीक है। तो lac operon में मेन ये आपको डायग्राम बनाना है, बाकी थ्योरी जो है वो आपको नोट्स में दिख, जो मैंने बोला वही थ्योरी है, ठीक है, कुछ अलग नहीं है, जो भी समझाना था सब समझा दिया। और बाकी ये पूछते हैं कि जेड किसको कोड करता है, तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज को, वाई परमिएस को, और ये थायोगैलेक्टोसाइड ट्रांसएसिटाइलेज को, तो MCQ और फिल इन द ब्लैंक भी आता है, ठीक है। तो ये था आपका lac operon, ठीक है। अब अगली वीडियो में अपन रेगुलेशन की एक और वीडियो रख लेंगे, जिसमें ये तो अपन ने इंडक्शन की बात करी, अब अपन थोड़ी रिप्रेशन की भी बात कर लेंगे और थोड़ा यूकैरियोट्स में थोड़ा कॉम्प्लेक्स क्या-क्या तरीके होते हैं वो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में अपना lac operon और ये थोड़ी शुरू की बातें, ठीक है, ये भी वाइवा में पूछते हैं, ठीक है, हाउस कीपिंग जीन्स और इंड्यूसिबल जीन्स और ये सब, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।